अभी तक हमने क्या किया? प्रस्टू में सबसे पहले हमने E निकाला due to point charge फिर हमने पिछले से पिछले lecture में E निकाला due to a charged ring फिर हमने E निकाला charge disc आज की आमने फिर हमने E निकाला एक arc की वज़े से फिर हमने E निकाला एक semi-circle arc का special case था फिर हमने E निकाला एक coordinate arc था वो भी special case था arc का अब हम E निकालेंगे क्योंकि वो arc थी arc थोड़ी तेड़ी होती है, गोल होती है, arc है अब straight है, सीध है, wire अगर तेड़ी नहीं है, सीधी है तो electric field intensity due to infinite line charge तो ये infinite है, infinite का मतलब बहुत लंबी wire है और आपको R0 perpendicular distance दूर E निकालने, ये question है clear रहे हैं तक, तो इस question को और क्योंकि wire पे charge lambda-wise distributed है, तो यहाँ पर lambda यूज़ कर लिया, lengthwise distributed है इसमें actual में करने का तरीका तो लंबा है, जस्ट फोटो दिखाना चाहता हूँ, करवाना नहीं चाहता बिल्कुल भी, ना कुछ, उसका reason भी है, मैं क्यों दिखाना चाहता हूँ इसकी photo क्योंकि मैं, ये मुश्किल तरीके से मैंने की है, अब हम एक chapter start करेंगे flux, इसको दो line में खतम कर देगा flux, मतलब इतनी बड़ी integrations का substitute two line में खतम होगा, तो मैं क्यों कर रहा हूँगा, तो लेकिन बताने के कोशिश कर रहा हूँ, कि अगर आपको ये निकालना है, तो आपको दो elements symmetry में लेने पड़ते हैं, जैसे हम नॉर्मल या तक लेते आएं, फिर ये repel, ये repel components, ये y component cancel, x component के integration, तो अगर हम इसकी integration करें, करनी ये बिल्कुल भी, लेकिन अगर हम करें, करते, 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 ये answer आएगा, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले एक formula लिखना है, ये diagram बनाए, line charge का, तो लिखें, electric field intensity due to a line charge, infinite line charge, ये diagram बनाए, और सीधा e का formula लिखें, आपको कोई प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, देखना भी नहीं है, मतलब करना तो दूर की बात, देखना भी नहीं है, बात ही खताब, पर मैंने आपको इसलिए बताया, बड़ी complex integration हैं, जिससे कि ये प्रूफ की आजा सकता है, क्या ये point clear है, आपके examination में इसका proof नहीं आने वाला, especially इस method से, आपके examination में objective आएगा, वो गएगा जी ये line charge है, बोलो इसका e का formula क्या है, आप सीजा बोलना, 1 by 4 by epsilon naught, 2 lambda by r naught, अब अगला question, क्या ये NCRT में है, हाँ, ये NCRT में है, इस formula is used in NCRT paper, बोर्ड के अंदर आएगा, ये formula यूज करना, important mark कर लेना, इसे, लिख लेना, for NCRT, formula only, proof है, proof ना, Gauss theorem में है, दो line में है, तो असान तरीके से proof है, मुश्किल तरीके से proof नहीं है, ठीक है, line charge का ये formula और ये बहुत आते है, important है, board में isके ऊपर question आते है, line charge में, इस formula के ऊपर, मैं अगली बार ये करवाँगा, इसके numerical करवाने हैं मुझे, ठीक है, ये formula लिख लिए है यहां तक, आगे, जब मैं इसकी integration कर रहा था, बड़ा important point बता रहा हूँ, मैं ध्यान से देखना, जब मैं इसकी integration कर रहा था, इस figure को देखते हुए, जो भी कर रहा था, इसके अंदर integration d theta की form में चल रही थी, बस ये देख लो, और कुछ, आगे पीचे कुछ अगर infinite है, तो यहां पर यह एंगल क्या बनेगा? infinite, finite तो बनेगा, infinite क्या होता है? यहां रुक थोड़ी ना गया, बहुत ऊपर है, तो इसका मतलब यह एंगल बहुत बड़ा हुता जाएगा कुछ ऐसे, जैसे मैं यहां पर हाथ रख रख रहा हूँ, अगर यह infinite होता है, तो यह 60 degree, 80 degree कुछ तो आता है, अगर यह infinite है, तो मेरा हाथ ऊपर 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 जाता जाएगा, यानि कि यह एंगल यह वाला X के साल बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, इंफिनिटी भी जाग क्या बनेगा? अप्रोचिंग टू 90, बहुत बहुत दूर बनेगा, अप्रोचिंग टू 90, तो इंफिनिटी की लाइन जब आएगी, तो यह उपर का एंगल 90, नीचे का एंगल भी 90, क्योंकि नीचे से भी इंफिनिटी है, उपर से भी इंफिनिटी है, तो क्या step क्लियर है? तो अगर लगा के, value put करके, यह answer है, जो आपने note कर लिया, आपको याद करने की जुरूत नहीं है, लेकिन मेरा एक question है, suppose करो, मैं एक question कर रहा था, finite wire का, जैसे यह एक finite wire है, इन finite नहीं है, मेरे को R0 distance पे E निकालना है, finite charged wire का, such that, एक एंगल नीचे वाला, ये वाला, suppose theta 1 है, और उप अगर मैं इसकी derivation करूँ, मैं यहाँ पर आके फस जाऊँगा derivation में फिर से, और जब derivation यहाँ तक आएगी, अगर infinite wire है, ऊपर जो भी थी छोड़ो, यहाँ तक the result तो same ही चलेगा, अगर infinite wire है, तो minus pi by 2 से, pi by 2 है, अगर finite wire है, तो यह step जो बनेगा, E net का, वो क्या बनेगा, 1 by 4 pi epsilon 0, lambda by r 0 into sin theta, कहां से कहां तक, minus theta 1 से लेके plus theta 2 तक, यह point clear है, क्योंकि इस line के नीचे की limit negative होती है, और इस line के ऊपर की limit, क्योंकि नीचे ऊपर तो हम maths में बोलते नहीं, नीचे negative है, ऊपर positive है, तो minus theta 1 से theta 2 की limit लगेगी, अगर wire infinite है, तो minus pi by 2 से pi by 2 लगेगी, अगर angle 30 60 है, तो minus 30 degree से plus 60 degree लगेगी, और अगर theta 1, theta 2 है, तो यह लगेगी, मैं अगर इसकी values को put करूँ, तो मेरे पास answer आएगा, 1 by 4 pi epsilon 0, lambda by 0 into, limits put करते हैं, sin of, यह plus हाएगा, sorry, sin of theta 2 minus sin of minus theta 1, minus minus क्या हो जाएगा, plus, तो मेरे पास value क्या आएगी, e की value आएगी, 1 by 4 pi epsilon 0, 4 pi epsilon 0, lambda divided by r 0 into sin of theta 2 plus sin of theta 1, एक काम करें, यह formula, इस diagram के साथ नोट कर ले, यह r है, और यह angle है theta 1, यह angle है theta 2, ऐसे है, यह note कर ले, कि अगर मुझे यह angle theta 1, theta 2 given हो, तो straight यह formula लगाए answer आएगा, clear है, तो यह सबसे important formula है, तो ना तो आपको यह derivation करनी है, आपको कुछ भी नहीं करना, बस आप simple एक formula यह आद करें, कि अगर यह wire मेरे को straight given हो, such that नीचे के साथ angle theta 1, और उपर वले end के साथ angle theta 2 है, तो e की value यह बने कि बस, इतना याद करने, और यह यह याद करते ही, आपको infinite वाला result अपने आप मिल जाएगा, क्यों? अगर infinite wire आगई तो angle theta 1, theta 2 के जाएगा 90, 90 put करने, answer आजाएगा, special case निकलाया, तो clear है तो यह formula को नोट करें, important formula है, NCRT में यह नहीं आता, NCRT में, CVAC में infinite wire पे formula हता है, बस, finite पे नहीं आता, finite किसी objective paper में आएगा, ठीक है, बता दू, ता कि आपको पता लगे, finite objective में आएगा, infinite NCRT objective दोनों में आएगा, ठीक है आतर, formula समझ में आ रहा है, इस पूरे lecture में कुछ भी नहीं है, सिर्फ shortcut formula चल रहे है, उसके बाइस में objective solve होने है, जैसे, आपको paper में यह numerical आ गया, angle 30 and 60, तो बोलो, E का formula यहाँ पर क्या लगने वाल है, 1 by 4 pi epsilon 0 lambda divided by r 0 into sin of 60 plus sin of 30, answer, ऐसे objective mark होने है, आपको one derivation दोना करनी है, आपको angle put करके E की value answer, तो समझ में आ रहा है कि कैसे वह formula मैंने derive किया पहले, उस formula के base पे कैसे मैंने put करके दिखाया, theta 1 theta 2 answer, कोई doubt इसमें? clear है यहां तक, ठीक, तो आज के बाद अगर finite infinite wire आया, तो भी formula है, अगर यह formula भूल गए, तो यह 90 90 put कर लेना, अगर finite wire है, तो भी answer आ गया, अगर next case यह आ गया, इसमें यह भी एक finite wire है, एक तरफ से और दूसरी तरफ से infinity है, तो E के formula में, 1 by 4 by epsilon में, बोलो मैं sign of पहला angle क्या put करूँ, 90 के मैं दूँगा answer क्योंकि एक end पर infinity है, दूसरा angle बोलो क्या ले, sign of क्या, 0 क्योंकि अगर यह wire नीचे होती, तो नीचे एंगल बनता theta 1, और wire यही से start है, तो theta 1 automatically क्या हो गया, 0, तो sign of 0, तो याद रखना, अगर wire के एक end पे, एक point है जहां पर यह निकालना है, तो एक angle automatically क्या हो जाएगा, 0, तो step समझ में आ रहे हैं तक, तो objective में जैसी ऐसी figure आएगी वैसे plot कर लेना, तो infinite है तो भी हो गया, finite है तो भी हो गया, अगर angle नीचे उपर बन रहे है, तो भी हो गया, अगर नीचे नहीं बन रहा उपर बन रहे है, तो भी हो गया, और अखरी case जो आ सकता है, इसके लाब कुछ हो यहां सकता, यह रहा, wire यहां से start है, infinity है, finite है, पर point है कि E मुझे यहां नीकालना, नीचे नीकालना है E, E मुझे नीचे नीकालना है, अब एक काम करना पड़ेगा, फिर से इस topic पर वापस चलते हैं, मेरा question है कि यह एक wire है, जिसके उपर charge है, और मुझे E कहां पर निकालना है, मुझे E यहां निकालना है, at a distance of r0, यह रहा, suppose यह जो angle है, suppose करो, यह जो angle है, वो है theta 1, और यह जो angle है यहां से, यह कितना है, theta 2, ऐसी हुआ है, क्योंकि इस line के ऊपर, wire जो है, ऊपर है, तो दोनों angle की limit positive ही रहेगी, क्यों? क्योंकि यह मेरी straight line है, r0 वाली, और wire ऊपर से start हो गया, ऊपर की angle की limit सारी positive, नीचे की limit सारी negative, पर यहां तो दोनों points ऊपर हैं, तो मैं क्या करूंगा इसमें, e की value में, यहां पर, 1 upon 4 pi epsilon 0, lambda by r0 में, जब मैं लिमिट पुट की थी, अब मैं theta 1 से theta 2 करूंगा, जबकि पहले मैंने क्या put की थी, minus theta 1 से theta 2, अब मैंने दोनों positive लेनी हैं, क्योंकि दोनों, जो wire के ends हैं, वो मेरी line के ऊपर है, तो जब मैं इसमें limit put करूंगा, 1 by 4 pi epsilon 0, lambda by r0 into sin of theta 2 minus sin of theta 1, यह put करूंगा, तो आप यह formula note करें इस figure के साथ, ठीक, यह formula note करें, और इसकी जो figure है वो यह note करें, मैं यहां draw कर रहा हूं figure, यह एक wire है, यह एक wire है, lambda, मुझे e यहां पर निकालना है, at a distance of r0, such that यह जो angle है, वो theta 1 है, यह जो angle है, वो theta 2 है, तो अगर question ऐसा आता है, तो कुछ ही नहीं करना, कोई integration नहीं, सीधा यह formula लगा के answer, अब करते हैं, अभी करते हैं, माग कर लो, को तो कर दमें हैं, माग करता है, तो टाना है, यहां जो अधिया, किना झालना झालना है यहां हा कि निकालनी है दोनों एंगल्स उपर की तरफ है एक 30 और एक क्या 90 तो बो क्या बनेगा फॉर्मुला फॉर्मुला बनेगा ए पहला एंगल कितना 90 दूसरा एंगल कितना 30 परी मॉड लगा देना नेगिटिव की जो इतनी है पॉस्टे वल्यू आएगी जो भी आएगी मैथट सम्झ में आर रहा है कैसे करना है सही ठीक तो मतलब आप वराइटी देख रहे हो कि पहले हमने यह निकाला पॉइंट चार्ज फिर निकाली रिंग फिर निकाली डिस्क फिर क्या निकाला आर्क में भी कोई निकाली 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 निक finite charges नहीं आते है, finite wire नहीं आती है, infinite आती है